सो हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे पास यहाँ पे एक जियो का फ़ोन रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। ये जियो का न्यू मॉडल है f320b, और इस फ़ोन के अंदर माइक की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। और इसी प्रॉब्लम को लेके काफ़ी सारे जो टेक्नीशियन भाई हैं वो परेशान रहते हैं। कभी माइक सही से लगता नहीं है, कभी माइक काम नहीं करता है, कभी फ़ोन लोगों पर अटक जाता है, कभी फ़ोन ऑन नहीं होता। तो ऐसी जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी सारी इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलती है। तो गाइज़ आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको परफेक्ट तरीका बताने वाला हूं, जिससे गाइज़ आप एक बार में जो माइक है वो लगा लेंगे और फर्स्ट टाइम में आपका जो माइक है वो काम भी करेगा। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा आपको माइक यूज़ करना है और फर्स्ट टाइम में अगर आपके पास ये फ़ोन रिपेयर होने के लिए आए, माइक प्रॉब्लम में अगर ये फ़ोन आपके पास रिपेयर होने के लिए आए तो उसका माइक आपको निकालना नहीं है, पहले क्या चीज़ें चेक करनी है इसके बारे में गाइज़ आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा। तो वीडियो को आप शुरू से लेके एंड तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो से गाइज़ आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो जैसा कि गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये फ़ोन मेरे पास किसी टेक्नीशियन भाई ने सेंड किया है और उनका कहना है कि इसके अंदर ये जो माइक है ये उन्होंने रिप्लेस कर दिया है, लेकिन फिर भी फ़ोन लोगों पे अटका हुआ है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए गाइज़ ये माइक इसके अंदर रिप्लेस किया गया है, ये इसका ओरिजिनल माइक नहीं है, ओरिजिनल इसके अंदर लगा था वो निकाल दिया गया है और यहाँ पर दूसरा जो माइक है उसको फिक्स कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये जो फ़ोन है ये लोगों पे अटका हुआ है, फ़ोन मतलब लोगों से आगे नहीं जा रहा। ठीक है, अब देखिए गाइस, जब भी आपके पास ये फ़ोन रिपेयर होने के लिए आए और कस्टमर आपको बोले कि इसके अंदर माइक की प्रॉब्लम आ रही है, अगर फर्स्ट टाइम आपके पास कभी भी आता है, फर्स्ट टाइम आपके पास कभी भी आता है, मतलब डायरेक्ट कस्टमर आपके पास ही आया है, किसी दूसरी शॉप पे उसने चेक नहीं करवाया है फ़ोन को, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, इसका जो माइक होता नहीं, ये वाला माइक, ये निकालना नहीं। क्या बोल रहा हूँ मैं, ये माइक आपको कभी भी निकालना नहीं है। ठीक है, इस टाइम पे आपको क्या चीज़ें चेक करनी है इसके बारे में थोड़ा ध्यान से सुनिए। जब भी आपके पास डायरेक्ट फ़ोन लेके आए कस्टमर और बोले कि माइक काम नहीं कर रहा, फ़ोन पूरा ऑन हो रहा है, तो माइक आपको नहीं निकालना है। माइक निकालने से पहले गाइज आपको यहाँ पे एक कॉयल दिखाई दे रही है, हेडफोन जैक के पास आप यहाँ पे देखेंगे एक छोटी कॉयल लगी हुई है। ये वाली जो कॉयल है इसको आपको चेक करना है। मैक्सिमम चांस में गाइज मैंने देखा है वाटर डैमेज के केस में ये वाली जो कॉयल है इसके अंदर की यानी हेडफोन जैक की साइड का जो जो ये पॉइंट होता है, प्रिंट होता है, ये मतलब डैमेज हो जाता है और उसके बाद ये जो कॉयल है ये ओपन हो जाती है। और कॉयल ओपन होने की वजह से गाइज ये जो लाइन होती है ना ये यहाँ से ब्रेक हो जाती है और ब्रेक होने के बाद गाइज इसका जो माइक है वो काम करना बंद कर देता है। तो काफ़ी सारे जो टेक्नीशियन है वो इसको देखते ही नहीं है, इसको चेक ही नहीं करते। गाइज मैंने कितने सारे फ़ोन बनाए सिर्फ इस कॉयल को मतलब शॉर्ट करके। जब आपके पास ये फ़ोन आए और आप यहाँ पे इसको चेक करेंगे, आपको अगर यहाँ पे पानी लगा हुआ नज़र आए तो सिंपली आपको क्या करना है, इस कॉइल को निकाल लेना है। इस कॉइल को निकालने के बाद थोड़ा आप स्क्रैच करेंगे नीचे, थोड़ा सा आप स्क्रैच करेंगे और इसको शॉर्ट कर देंगे, मतलब इसको यहाँ पे एक जंपर लगा देंगे इस कॉइल को निकालने के बाद। तो गाइज़ आपका जो फ़ोन है इसका जो माइक है वो काम करना स्टार्ट कर देगा, आपको माइक रिप्लेस करने की ज़रूरत ही नहीं है। मैक्सिमम चांस में जो फॉल्ट है वो इस फ़ोन के अंदर यहीं से बनता है, ठीक है। अगर फिर भी अगर आप यहाँ पे कर देते हैं ये काम भी, और या फिर ये कॉइल ओके है फिर भी ये काम नहीं करता, तो आपको माइक निकालना। अब माइक निकालने के टाइम गाइज आपको यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखना है। देखिए मैं एस एम डी कहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, हेडफोन जैक और जो चार्जिंग जो सॉकेट है इसके बीच में आपको एस एम डी को रखना है और थोड़ा तिरछा रखना है, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो के अंदर दिखाया है। इस तरीके से आपको थोड़ा तिरछा रखना है और उसके बाद गाइज आपको हल्के हाथ से माइक को निकाल लेना है, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। अब यहाँ पे गाइज देखेंगे माइक तो हमने निकाल दिया है। माइक निकालने के बाद गाइज आपको यहाँ पे हल्का सा जो फ्लेक्स है वो यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। हल्का सा जो फ्लेक्स है उसको डाल देना है और आपको आयरन से गाइज यहाँ पे थोड़ा जो पीपीडी पेस्ट है उसको लगा देना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। इस तरीके से हल्की हल्की जो बॉल है वो यहाँ पे बना देनी है। अब यहाँ पे पांच जो प्रिंट हैं वो आपको दिखाई दे रहे होंगे, चार नीचे हैं और एक ऊपर जो माइक का होल बना होता है उसके पास में है। इसमें से गाइज तीन पिनों पे आपको जीआर देखने को मिलेगा और दो जो पिन है, एक जो माइक का होल है ये वाली पिन और एक इसके पास वाली ये ग्राउंड रहती है, ठीक है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे टेक्नीशियन गलती क्या करते हैं कि इनको चेक नहीं करते। एक तो गाइज आपको इनका जीआर चेक कर लेना है। अब गाइज मैंने कभी इसका जो ट्रैक है वो मतलब आउट नहीं देखा, ठीक है, तो जीआर इतना ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए गाइज ये वाला जो माइक मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देखिए ये वाला माइक, इस पर कहीं पर भी नोस्कट पॉइंट नहीं बना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नोस्कट पॉइंट इस पर बना नहीं है, ठीक है। और ये वाला जो माइक है ना, ये ही आपको यूज़ करना है। मार्केट के अंदर ये माइक आपको आसानी से मिल जाएगा और हंड्रेड एंड टेन परसेंट गाइज मैं बोल सकता हूँ एक बार में अगर आप इसको लगा देंगे ना तो ये माइक काम करेगा। लगाने का तरीका क्या रहेगा वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो वीडियो के साथ आप कंटिन्यू बने रहिए। अब देखिए गाइज ये जो माइक है इसको आपको पहले रीसोल्ड करना है, ठीक है। रीसोल्ड करने का मतलब आपको हल्का फ्लेक्स लेना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ज़्यादा फ्लेक्स नहीं लेना है, ज़्यादा अगर आप लेंगे तो माइक का जो होल है इसके अंदर थोड़ा फ्लेक्स चला जाएगा, तो फिर आवाज़ आएगी तो लेकिन थोड़ा कम आएगी, ठीक है। तो इस पर थोड़ा ध्यान देना, ऐसा नहीं कि आवाज़ आएगी नहीं, आएगी लेकिन थोड़ा कम आएगी, ठीक है, क्योंकि इसका होल है वो यहाँ पे आगे से बंद हो जाता है, इसलिए प्रॉब्लम करता है। उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से टीपी बना देनी है। देखिए हल्का हल्का जो पीपीडी पेस्ट है वो लगाना है और सभी जितने भी आपको यहाँ पे पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, पांच प्रिंट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, पाँच के पाँच पे लगाना है। काफ़ी सारे टेक्नीशियन गलती करते हैं कि चार पे लगाते थे और ये जो माइक का जो होल बना हुआ है इसके ऊपर नहीं लगाते, तो इस पर लगाना ज़रूरी है, ठीक है। तो इस पर भी आपको लगा देना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। इस तरीके से आपको यहाँ पे लगा देना है।
लगाने के बाद गाइज आपको यहाँ पे माइक को फिक्स करना है। माइक को फिक्स करने से पहले गाइज आपको तीन जो यहाँ पे पॉइंट दिखाई दे रहे हैं इन पे जीआर चेक कर लेना है और एक इसका ग्राउंड है ही, जो ग्राउंड रहता है ऑलरेडी, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी इसका कोई भी ट्रैक है वो मतलब डैमेज नहीं होता, आउट नहीं होता, ओपन नहीं होता। मैंने देखा है कितने सारे फ़ोन बनाए, सिर्फ इस कॉइल की वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। और अगर आप यहाँ पे परफेक्ट तरीके से सही अगर माइक फर्स्ट टाइम में भी अगर लगा देते हैं तो गाइस हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका जो फ़ोन है इसके अंदर माइक वर्क करेगा, ठीक है। कुछ ज़्यादा इसमें लफड़ा नहीं है। ए, मैंने देखा है कि मतलब सिर्फ ये कॉइल ही ओपन होती है, ठीक है। इसके अलावा इसका कोई भी ट्रैक आज तक मैंने नहीं देखा कि जो मतलब सीपीयू से प्रॉब्लम आ गई या फिर पावर से प्रॉब्लम आ गई, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। नॉर्मल सा काम है जो एक छोटा से छोटा और एक बड़े से बड़ा जो टेक्नीशियन है वो कर सकता है। अब गाइज माइक ऐसे आपको रखना है, हल्का फ्लेक्स डालने के बाद एसएमडी आप यहाँ पे नीचे देखेंगे कहाँ पे मैंने रखा हुआ है। एस एम एस एम डी को आपको थोड़ा तिरछा रखना है, देखिए एस एम डी को आपको थोड़ा तिरछा रखना है। और जब माइक का नीचे का जो पी पी डी है वो थोड़ा यहाँ पे मेल्ट हो जाए तो हल्का सा माइक को इस तरीके से प्रेस कर देना ऊपर से, हल्का सा ऊपर से प्रेस करना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए इस तरीके से हल्का सा आपको प्रेस कर देना है। अब गाइस मैं यहाँ पे एस एम डी यूज़ किया हूँ क्योंकि आठ सौ सत्तावन डी डब्ल्यू प्लस और एयर मैंने यहाँ पे इसका टू करके रखा हुआ था और हीट मैंने इसका तीन सौ पचास रखा हुआ था और उसके बाद मैंने यहाँ पे माइक फिक्स किया। अब माइक को जैसे ही मैंने ऊपर से हल्का सा प्रेस किया तो यहाँ पे इसकी नीचे की जो पीपीडी है वो एक्स्ट्रा जो पीपीडी थी किसी पैड पे लगी हुई थी वो थोड़ी बाहर आ गई है और नीचे के जो पैड है वो बराबर तरीके से प्रॉपर तरीके से यहाँ पे सेट हो चुके हैं। अब गाइज ये जो माइक है ये गारंटी मैं देता हूँ, गारंटी देता हूँ एक सौ एक परसेंट ये काम करेगा, ठीक है। पता नहीं गाइज कितने सारे मैंने माइक इनके रिप्लेस किए हैं और सभी के सभी फर्स्ट टाइम में कायम काम करते हैं। काफ़ी सारे जो फ़ोन है वो मार्केट से रिटर्न होने के बाद भी मेरे पास आते हैं, लेकिन वन टाइम के अंदर गाइज मैं इनके अंदर जो माइक है वो वर्किंग करवा देता हूँ, ठीक है। तो जो टेक्निक मैंने इस वीडियो के अंदर बताई है, जो तरीका मैंने आपको बताया यही आपको यूज़ करना है। इस वीडियो के अंदर जो माइक मैंने आपको बताया यही आपको माइक यूज़ करना है और जो कॉइल के बारे में मैंने आपको बताया उस पर थोड़ा आपको ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर आपको ध्यान देना है। और फ़ोन के अंदर गाइस फ्लैशिंग की प्रॉब्लम आती ही नहीं है, ठीक है। आप माइक लगाने के बाद थोड़ा वेट करेंगे। देखिए माइक लगाने एक चीज़ और बता देता हूँ, माइक लगाने के बाद जब भी आप फ़ोन को ऑन करेंगे तो पूरा कंप्लीट ऑन होने में थोड़ा टाइम लेगा और टेक्नीशियन वो थोड़ी सब्र नहीं कर पाते, ठीक है। कुछ देर यहाँ पे वेट करते हैं कि चलेगा चलेगा, उसके बाद फिर से माइक निकाल के लगाते हैं, फिर फ्लैशिंग करते हैं। ऐसा नहीं है, माइक इसके अंदर जब रिप्लेस कर देते हैं तो थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा आप वेट करेंगे फ़ोन कंप्लीट ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें करनी है। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलता रहे। और फ्री में बेसिक से लेकर एडवांस लेवल की मोबाइल रिपेयरिंग अगर आप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए गाइस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो वीडियो की लिस्ट में जाइए, आपको वहाँ पर ढेर सारे एक से एक बढ़ के वीडियो मिलेंगे। तो उन वीडियो को देख के आप अपना जो नॉलेज है, आप अपना जो एक्सपीरियंस है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे।